समाधि के सोपान, अध्याय चार। शांति की घड़ियों में ईश्वरीय आवाज़ कहती है, स्मरण रखो, सदैव स्मरण रखो, पवित्र हृदय व्यक्ति ही ईश्वर का दर्शन पाते हैं। पवित्रता पहली आवश्यकता है। जैसे लोग जो अपनी इच्छाओं से चालित हैं, अपनी वासनाओं के संबंध में उत्कट हैं, उसी प्रकार तुम पवित्रता के लिए उत्कंठित हो जाओ। पवित्रता उपलब्ध करने की तीव्र इच्छा रखो। गहराई और अध्यवसाय पूर्वक पवित्रता की खोज करो। केवल यही प्रयोजनीय है। मेरे भक्त प्रहलाद की मेरे प्रति प्रार्थना का स्मरण करो। प्रभु संसारी लोगों की क्षणभंगुर विषयों के प्रति जैसी आसक्ति है, जैसा प्रेम है, वही आसक्ति, वही प्रेम तुम मुझे अपने लिए दो। पवित्रता ईश्वरीय सानिध्य की दहलीज है। ईश्वर का चिंतन करने के पूर्व पवित्रता का चिंतन करो। पवित्रता वह चाबी है जिससे ध्यान रूपी द्वार जो सर्वशक्तिमान के घर ले जाते हैं, खुलते हैं। मेरी शक्ति के समुद्र में स्वयं को फेंक दो। चेष्टा न करो, चाह न रखो, जानो कि मैं हूँ। यह ज्ञान मेरी इच्छा के प्रति पूर्ण समर्पण के साथ युक्त होकर तुम्हारा उद्धार करेगा। भयभीत न होना। क्या तुम मुझमें नहीं हो? क्या मैं तुम में नहीं हूँ? यह जान लो कि लोग जिसे इतना महान समझते हैं, वह एक दिन चला जाता है। मृत्यु जीवन के विभिन्न प्रकारों को निगलती हुई सर्वत्र विराजमान है। मृत्यु और परिवर्तन आत्मा को छोड़कर अन्य सभी को जाल में फंसाते और बांधते हैं। इसे जानो। पवित्रता ही इस ज्ञान की प्राप्ति का उपाय है। यह आधार भित्ति है। पवित्रता के साथ निर्भयता आती है और आती है स्वतंत्रता और तुम्हारे स्वरूप की अनुभूति, जिसका कि सार मैं हूँ। तूफान आने दो, किंतु जब इच्छाएं तुम्हें जलाएं और मन चंचल हो, तब मुझे पुकारो, मैं सुनूंगा, क्योंकि जैसा कि मेरे भक्त ने कहा है, मैं चींटी की पदध्वनि भी सुनता हूँ और मैं तुम्हारी सहायता करूँगा।
जो मुझे आंतरिकता पूर्वक पुकारते हैं, मैं उनका त्याग नहीं करता। केवल आंतरिकता नहीं, अध्यवसाय पूर्वक मुझे पुकारो। मैं विश्व नहीं, उसके पीछे की आत्मा हूँ। विश्व मेरे लिए मृत देह के समान है। मेरी अभिरुचि केवल आत्मा में है। वस्तुओं की बाहरी विशालता से भ्रमित ना हो जाना। दिव्यता ना तो रूप में है और ना ही विचारों में। वह शुद्ध, मुक्त, आध्यात्मिक, आनंद पूर्ण, रूप रहित, विचार रहित चेतना में है, जो कलुष, पाप, बंधन या सीमा से परिचित नहीं है, परिचित हो भी नहीं सकता। हे आत्मन, अंतर के अंतर में तुम वही हो, इसकी अनुभूति तुम्हें होगी। इसका होना अनिवार्य है, क्योंकि जीवात्मा के जीवन का यही लक्ष्य है। स्मरण रखो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं ईश्वर तुम्हारे साथ हूँ। तुम्हारी सब दुर्बलताओं के लिए मैं शक्ति हूँ, तुम्हारे पापों के लिए मैं क्षमा हूँ। मेरी खोज में मैं तुम्हारा प्रेम हूँ, मैं ही तू हूँ। आत्मा के संबंध में अन्य सभी विचारों को त्याग दो, क्योंकि इस विचार में कि तुम्हारी आत्मा मेरी आत्मा से किसी भी प्रकार भिन्न है, सभी अज्ञान और दुर्बलताएं निहित हैं। ओ ज्योति स्वरूप, उठो, जानो कि मैं ही तुम्हारी आत्मा हूँ और पवित्रता ही मेरे सानिध्य का पथ है, इसी में तुम्हारी मुक्ति है। हरि ओम तत्सत। ओम शांति शांति शांति।